टेली की शुरुवात में students के मन में काफी सारे confusions होते हैं उन्ही confusions में से एक confusion होता है कि direct और indirect expenses क्या होते हैं direct और indirect incomes क्या होती है टेली में incomes और expenses से related ledgers create करते समय confusion होता है कि उनको direct में रखा जाए या indirect में रखा जाए तो आज कई वीडियो पूरा देखने के बाद आपका ये confusion दूर हो जाएगा और आप आसानी से समझ जाओगे कि किस expenses को direct में रखना है किसको indirect में रखना है तो चलिए शुरू करते हैं पहले हम बात करते हैं कि expenses होते क्या है माल के production और उसको बेचने में जितने भी खर्चे होते हैं उन्हें expenses कहा जाता है expenses से businessman की पूंजी में कमी आती है expenses दो तरह के होते हैं direct expenses और indirect expenses direct expenses वो खर्चे होते हैं जिने businessman माल के production में या फिर माल को खरीदने में करता है और जब तक वो माल बेचने के लिए तयार नहीं हो जाता तब तक के सारे खर्चे इसमें शामिल होते हैं Direct Expenses गोड्स यानी वस्तु की लागत को बढ़ा देते हैं Direct Expenses के एक्जामपल है जैसे के कच्चा माल खरीदा गया कच्चे माल को लाने के लिए जो भाड़ा दिया गया या फिर फ्यूल खर्च हुआ या फिर कार खाने की फैक्टरी की बिजली का बिल दिया गया मशीनों की मरम्मत कराए गई या फिर फैक्टरी का रेंट दिया गया तो ये सारे direct expenses कहलाते हैं इनके जो ledgers बनाये जाएंगे उनको direct expenses group के अंडर रखा जाएगा जैसे के मजदूरी दी गई तो इसका एक ledger बनाये जाएगा wages account और उसको direct expenses के अंडर रखा जाएगा दूसरे होते हैं indirect expenses ये वो खर्चे होते हैं जो goods की बिक्री और office से related होते हैं indirect expenses के example है जैसे के salary दी गई, donation दिया गया, discount दिया गया, auditor की fees, telephone के खर्चे, चाय के खर्चे या फिर bank के loan का ब्यास दिया गया या advertising कराए गई तो ये सारे indirect expenses में आते हैं जैसे कि company ने अपने employees को salary दी, तो यहाँ पर salary एक indirect expenses में आता है इसलिए आप leisure create करेंगे salary account और उसको आप indirect expenses के under रखेंगे इसको आप एक line में ऐसे समझे कि जितने भी खर्चे माल के production में होते हैं या माल के production से जुड़े हुए होते हैं उन सब को direct expenses में count किया जाता है जबकि ऐसे खर्चे जो माल के production से जुड़े हुए नहीं होते उनको indirect expenses में count किया जाता है अब हम बात करते हैं income की जब हम market में goods को sale करते हैं तो हमें पैसे मिलते हैं इन पैसों में से expenses को घटाने के बाद जो भी पैसे बचते हैं उनको हम I यानि income कहते हैं income दो तरह की होती है direct income और indirect income direct income वो income होती है जो हमें goods या services को sale करने के बाद हासिल होती है जबकि indirect income वो income होती है जो हमें goods या services को sale करने के अलावा किसी और तरीके से हासिल होती है जैसे कि हमें कहीं से discount मिला, कहीं से commission मिला, या कहीं से rent मिला या हमने कहीं पर पैसा invest किया था तो वहां से हमें ब्याज मिला तो ये सब indirect income में आता है तो इसको भी आप एक line में ऐसे समझ सकते हैं कि जितनी भी incomes, goods या services को sale करने से होती है यानि business की man income होती है उनको direct income कहा जाता है जबकि ऐसी incomes जो goods या services को sale करने के अलावा किसी दूसरे तरीके से होती है उसको indirect income कहा जाता है अब जैसे की company को कहीं से commission receive हुआ, commission मिला तो आप एक ledger create करेंगे commission account और उसको आप indirect income group के अंडर रखेंगे क्योंकि ये indirect income में आता है चली हम बात करते हैं कि daily में direct और indirect expenses और incomes के ledgers को कैसे create किया जाता है लेकिन उससे पहले मैंने एक table बनाई हुई है, आपको ये देखनी चाहिए ये आपको notes में मिल जाएगी इसमें मैंने आपको दिखाया है कि direct और indirect खर्चे कौन-कौन से है जैसे कि कच्चे माल की ढुलाई में जो पैसा खर्च किया गया, वो direct expenses में आएगा माल को import किया गया, तो उसपर जो duty पै की गई, वो direct expenses में आएगी rent, direct और indirect दोनों expenses में आता है, ये depend करता है कि किस तरह का rent company ने पै किया है जैसे कि factory का अगर rent पै किया जाए, तो ये direct expenses में आता है जबकि अगर office ये फिर guest house का rent पै किया जाए, तो वो indirect expenses में आता है तो यहाँ पर हम मान के चलते हैं कि factory का rent पै किया गया, तो ये direct expenses में आएगा इसी तरह से royalty दी गई, या मज़दूरी दी गई, तो ये direct expenses में आएगा अगर advertising पर पैसा खर्च किया गया, या commission दिया गया, discount दिया गया, donation दिया गया किसी को free sample दिया गया, या insurance का premium दिया गया, या फिर कोई company पर case हो गया और वकील को पैसे दिये गये, legal charge दिया गया, या फिर company में आग लग गई और उससे काफी नुकसान हो गया तो ये सारे खर्चे indirect expenses में आएंगे, क्योंकि ये माल के production को effective नहीं करते हैं, माल के production से जुड़े हुए नहीं है टेली में ledger create करने के लिए पहले हम account info में जाएंगे, जिसके लिए A प्रेस करेंगे यहाँ ledgers में जाने के लिए L प्रेस करेंगे, और यहाँ ledger create करने के लिए C प्रेस करेंगे यहाँ पर सबसे पहले हम indirect expenses का एक ledger create करते हैं, जैसे कि salary account तो यहाँ पर हमने लिखा salary account, tap प्रेस करेंगे, यहाँ पर कोई उपनाम, कोई alias हम डाल सकते हैं इसके बाद यहाँ under, किस group के under आप इसको रखना चाहते हैं, तो इसको हम रखेंगे indirect expenses, तो यहाँ indirect expenses पर click करेंगे क्या यह inventory value को affect करता है, बिल्कुल नहीं करता है, इसको हम no रहने देंगे नीचे आएंगे यहाँ पर type of ledger, इसको हम note applicable में रखेंगे क्या इस पर GST applicable होगी यह नहीं, अगर नहीं applicable होगी तो आप note applicable एंटर करेंगे इसके बाद अगर आप चाहें तो यहाँ bank details को provide कर सकते हैं, यस करके वरना आप tap press करते हुए नीचे आएंगे और accept करनी के लिए y press करेंगे तो यहाँ पर salary account जो के indirect expenses में आता है, create हो चुका है अब हम कोई direct expenses वाला ledger यहाँ पर create करेंगे तो उसके लिए हम जैसे के यहाँ पर बनाते हैं मजदूरी account company ने मजदूरी दी, तो यहाँ पर हम बनाएंगे wages account यहाँ पर हम कोई उपनाम, कोई alias डालेंगे, इसके बाद tap press करेंगे इसको रखेंगे हम direct expenses में तो यहाँ पर आपको expenses find करना है या फिर आप यहाँ पर type करेंगे x तो यहाँ पर देखे expenses direct, इस पर click करेंगे तो यहाँ पर expenses direct आ चुका है inventory को यह effect करता है, बिल्कुल नहीं करता, हम इसको no रहने देंगे GST पर applicable होगी या नहीं, इसको हम यहाँ से no करेंगे इसको भी note applicable करेंगे, tap press करते हुए नीचे आएंगे और इसको y press करके accept करेंगे तो यहाँ पर एक wages account जो के direct expenses में आता है, create हो चुका है इसके बाद यहाँ पर हम एक indirect income का laser create करेंगे जिसमें commission आता है, या discount आता है, या free sample आता है बहुत सारे हैं जो indirect income में आते हैं तो यहाँ पर हम डाल देते हैं commission account commission account इसके बाद tap press करते हुए नीचे आएंगे इसको हम रखेंगे indirect income में तो इसके लिए आप INC यहाँ पर type करेंगे, आपके सामने आ जाएगा income तो इसमें से हम indirect income चूज कर लेंगे inventory value इससे effect नहीं होती है, no रखेंगे और tap press करते हुए नीचे आएंगे GST भी इसपर applicable नहीं होगी, तो इसको भी हम no tap applicable कर देंगे यहाँ पर इसको भी हम no tap applicable करेंगे, tap press करते हुए नीचे आएंगे और यहाँ से हम Y press करके इसको accept करेंगे तो इस तरह से यहाँ पर आप direct और indirect expenses के ledgers create कर सकते हैं direct और indirect incomes के भी आप यहाँ ledger आसानी के साथ create कर सकते हैं स्वाई हूप की अब आप समझ गया होंगे कि जितने भी खर्चे direct production से related होते हैं उनको direct expenses में count किया जाता है और जितने भी खर्चे direct production से related नहीं होते हैं उनको indirect expenses में count किया जाता है यही हाल income का है कि जितनी भी incomes, goods या services को sale करने से हासिल होती है उनको direct income कहा जाता है जबकि ऐसी incomes जो goods को sale करने के अलावा किसी और तरीके से आती है उनको indirect income कहा जाता है सो आज के लिए बस इतना ही आप इसी की practice कीजिए अपने mind में इसको set कर लीजिए इस वीडियो के notes आपको telegram channel पर मिलेंगे अगर आपने channel को अभी तक join नहीं किया तो उसका link भी आपको description में मिल जाएगा आप उस telegram channel को join कर लीजिए उस पर आपको सभी videos की notification मिलती रहेगी और साथ ही आपको सभी videos के notes भी मिलते रहेंगे